नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है सुमित और स्वागत है आपका its sumit kumar की एक और नई वीडियो में। आज हम देखने वाले हैं mahindra marazzo 2021। ये आप जो देख रहे हैं सामने की तरफ, ये mahindra marazzo का M6 plus 8 seater variant है और इस वेरिएंट में आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है वो मैं सारी चीज़ें इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ। इंटीरियर, एक्सटीरियर, इंजन ऑप्शन और साथ ही साथ प्राइसिंग की भी हम इस वीडियो में बात करेंगे। प्राइसिंग की बात मैं अभी कर लेता हूँ और आपको अगर इस पर्टिकुलर वेरिएंट का प्राइस मैं आपको बताऊँ, 16.5 लाख के आसपास ये आपको भोपाल में ONROAD देखने को मिल जाएगी। 16.5 लाख रुपए में ये गाड़ी हमें क्या क्या ऑफर कर देती है ये हम अभी देख लेते हैं। तो कुछ इस तरीके की सामने की जो डिज़ाइन है वो mahindra marazzo की दिखती है। महिंद्रा ने जब इसे शुरू शुरू में लॉन्च किया था तब इसे एक शार्क से कंपेयर किया था, क्योंकि आप देख सकते हैं सामने की तरफ जो ग्रिल है इसमें जो डिज़ाइन है, जो क्रोम एलिमेंट है, ये कुछ कुछ शार्क के दांतों की तरह दिखते हैं, इसलिए महिंद्रा जो है इसे शार्क से कंपेयर करता है। और भी काफ़ी इसमें चीज़ें हैं ऐसी, जैसे कि साइड से अगर आप देखेंगे तो पूरी बड़ी भारी सी एकदम गाड़ी लगती है। बीच में आपको महिंद्रा का जो लोगो है वो देखने को मिल जाता है। साइड में आपको projector headlamps देखने को मिल जाते हैं जो कि आपको हाई बीम में काम करेंगे और लो बीम में आपको नॉर्मल हेलोजन टाइप हेडलैम्प्स देखने को मिल जाते हैं। कुछ इस तरीके के हेलोजन फॉग लैम्प्स आपको top model M6 plus 8 seater में देखने को मिल जाते हैं। ये ब्लैक कलर के एलिमेंट हैं सारे जो कि गाड़ी में आपको देखने को मिल जाते हैं। कुछ भी आपको इस गाड़ी में बाहर से एसेसरीज़ के तौर पर लगा हुआ नहीं मिलने वाला। बाकी बोनट की अगर मैं बात करूँ तो बोनट में आपको जो वॉशर का ऑप्शन है वो देखने को मिल जाता है। और ये हैं भाई गाड़ी के वाइपर। जो गाड़ी की विंडशील्ड है वो आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा लंबी चौड़ी सी है और जो बोनट है वो काफ़ी छोटा सा है। मेरे हिसाब से इतने एरिया में गाड़ी का जो है इंजन वो आराम से आ गया होगा। सो अब हम देख लेते हैं गाड़ी की साइड प्रोफाइल के बारे में। तो जो टायर की प्रोफाइल है वो आपको 215 60 R 17 17 inch के आपको चारों टायर देखने को मिल जाते हैं। और सबसे बड़ी बात, इस गाड़ी के चारों टायर्स में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बाकी यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ मिरर में आपको साइड में ही यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स देखने को मिल जाते हैं, जो दो डोर्स हैं। और तीसरी वाली रो में जाने के लिए आपको इस वाले डोर का यूज़ करके सीट को आगे करके ही पीछे की तरफ जाना पड़ता है। कैसे जाते हैं वो अभी हम देखेंगे। यह है भाई गाड़ी का फ्यूल कैप। यहाँ से आप गाड़ी में अपना यूरिया और जो भी जो फ्यूल आता है डीजल में ही ये गाड़ी, वो आप टॉप अप कर सकते हैं। और पीछे की अगर एक्सटीरियर लुक की मैं आप लोगों से बात करूँ तो पीछे से आपको कुछ इस तरीके की दिखती है महिंद्रा की marazzo. यहाँ पर लिव यंग लिव फ्री जो महिंद्रा का डायलॉग है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। पीछे की तरफ आपको यहाँ पर टेल लाइट्स देखने को मिल जाते हैं। आपको डीफोगर एंड रियर वाइपर जो है वो भी यहाँ पर देखने को मिल जाता है। पीछे की तरफ ये पूरा क्रोम फिनिश में आपको यहाँ पर महिंद्रा का लोगो भी दिया गया है। और ये हैं भाई गाड़ी में चार चार आपको पार्किंग सेंसर्स 16 लाख के अंदर देखने को मिल जाते हैं। टेल लैम्प्स है वो कुछ इस तरीके के दिखते हैं। ये यहाँ पर डमी है, यहाँ पर कुछ भी नहीं है। यहाँ पर आपको टेल लैम्प, यहाँ पर आपको इंडिकेटर्स और यहाँ पर रिवर्स पार्किंग लाइट भी नीचे की तरफ देखने को मिल जाती है।
सो ओवरऑल पीछे की तरफ से कुछ इस तरीके का डिज़ाइन है mahindra marazzo का। ये यहाँ पर M6 plus की बैजिंग है और यहाँ पर आपको एंटीना जो है नॉर्मल दिया गया है, शार्क फिन नहीं है, जबकि महिंद्रा इस गाड़ी को शार्क से कंपेयर करती है फिर भी। सो ओवरऑल जो डिज़ाइन है गाड़ी का कुछ इस तरीके से दिखता है, काफ़ी अच्छी लगती है मुझे तो देखने में, लेकिन फिर भी पता नहीं इस गाड़ी की जो सेल्स है वो क्यों नहीं महिंद्रा कर पा रहा, I don't know. अगर इस गाड़ी की सेफ्टी की बात करूँ तो इस गाड़ी ने ग्लोबल एनकैप टेस्ट में चाइल्ड और एडल्ट दोनों ही पैसेंजर को मद्देनज़र रखते हुए 4 स्टार की रेटिंग हासिल करी थी। मतलब कि महिंद्रा ने इस गाड़ी को काफ़ी ज़्यादा सेफ भी बनाया हुआ है। तो ये हमने देख लिया गाड़ी का एक्सटीरियर और अब हम चलते हैं गाड़ी के अंदर की तरफ। अंदर आपको क्या क्या देखने को मिल जाता है। सो सबसे पहले मैं गाड़ी के डोर की बात कर लेता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो गाड़ी का डोर है काफ़ी ज़्यादा वाइड सा यहाँ पर खुलता है, अपनी अल्ट्रोज़ की जितना तो नहीं, लेकिन वैसे काफ़ी ज़्यादा वाइड खुलता है। और ये जो गाड़ी है इसकी मेन कॉम्पिटिटर है इनोवा, तो उस हिसाब से आप इसे जज कर सकते हैं। स्पेस के मामले में तो बेशक उससे थोड़ा सा प्लस ही होगा, माइनस नहीं होगा। यहाँ पर आपको जो विंडो है उसके कंट्रोल देखने को मिल जाते हैं, वन टच अप और वन टच डाउन है आपको चारों विंडोज़। यहाँ से आप चारों विंडो को अप डाउन करने की परमिशन दे सकते हैं। यहाँ से आप अपने ORVMs को कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आप 1 लीटर की बोतल और प्लस यहाँ पर अम्ब्रेला वगैरह रखने के लिए आपको जो स्पेस है वो डोर पर दिया गया है। यहाँ पर आप बात करेंगे तो यहाँ पर आपको स्पेशल लेदर मटेरियल देखने को मिल जाता है और ऊपर की तरफ ये पूरा प्लास्टिक का मटेरियल इस गाड़ी में दिया गया है। यहाँ पर आपकी स्पीकर्स की जो पोजिशनिंग है वो आपको दी गई है। अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ। गाड़ी के अंदर बैठने से पहले आपको जो सीट एडजस्टमेंट के जो कंट्रोल है वो आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आप जो आपका लंबर सपोर्ट है उसे एडजस्ट कर सकते हैं और यहाँ से आप जो सीट की हाइट है उसे एडजस्ट कर सकते हैं। तो 3 वे एडजस्टेबल ये सीट है, किसी भी तरीके की इलेक्ट्रॉनिक सीट एडजस्टमेंट इस गाड़ी में आपको देखने को नहीं मिलता है। तो अब मैं गाड़ी के अंदर बैठ जाता हूँ। सो mahindra marazzo के अंदर बैठते ही कुछ इस तरीके का आपको गाड़ी का इंटीरियर देखने को मिलने वाला है। तो यहाँ पर टॉप वेरिएंट होते हुए भी यहाँ पर कोई स्टार्ट स्टॉप का बटन आपको नहीं दिया गया है। यहाँ पर जो नॉर्मल जो आपकी की होती है उसे ही आपको लगाना पड़ेगा। यहाँ पर आप इको मोड में इसे स्विच कर सकते हैं, उसका उसको बटन दिया गया है और यहाँ से आप जो हेडलाइट्स है उन्हें लेवल कर सकते हैं। बाकी कुछ इस तरीके का दिखता है mahindra marazzo का स्टीयरिंग। कोई भी फ्लैट बॉटम डिज़ाइन इस गाड़ी में आपको नहीं देखने को मिलता है। तो जब आप गाड़ी की की ऑन करते हैं तो कुछ इस तरीके का बहुत ही मतलब शानदार सा Instrument cluster गाड़ी का निकल के आता है।
Your Marazzo is running in reserve fuel. Time to refill.
और आप देख सकते हैं जो गाड़ी है वो बोलती भी है और इसमें मतलब वॉइस कमांड का फीचर वगैरह जो है दिया गया है। कुछ इस तरीके का है वही गाड़ी का इंफोटेनमेंट सिस्टम। अगर होम पर जाएँ तो यहाँ पर आपको eco sense, Digitech, navigation, phone, media, Android Auto और एप्पल कारप्ले का जो ऑप्शन है वो भी देखने को मिल जाता है। एंड्रॉयड ऑटो कहाँ है यार इसमें?
नेविगेटर है ये तो
You will have to connect with the USB.
ऐसा, ठीक है।
हाँ, to connect Apple CarPlay and Android, you have to use the USB cable, not even the 3.5 mm jack. It works with USB.
अच्छा, ये जो कलर है ये चेंज कर सकते हैं क्या ब्रेजा जैसा अपना?
क्यों ये चेंज होता है क्या? इंस्ट्रूमेंट के कलर चेंज होते हैं इसमें? नहीं, सॉलिड रहता है।
नहीं होता। सो कुछ इस तरीके का आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर गाड़ी में देखने को मिलेगा, जिन्हें कि आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो भी navigation इस वाले सिस्टम में आपका चल रहा होगा वो आपको यहाँ पर भी गाड़ी शो करेगी। सो देखने में तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है देखने में। और जो एप्पल कारप्ले है वो आपको केवल USB से कंट्रोल करने के बाद ही आपको इसमें देखने को मिलेगा, उससे पहले आप मतलब इसमें ऑप्शन भी नहीं दिया गया है। अब हम चलते हैं गाड़ी के पीछे वाली सीट पर। गाड़ी का जो पीछे वाला डोर है वो भी काफ़ी ज़्यादा वाइड सा खुलता है, काफ़ी ज़्यादा वाइड इसमें आपको पीछे वाला ग्लास देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको बोतल होल्डर्स और साथ में विंडोज़ के जो कंट्रोल हैं वो भी देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर भी आपको लेदर मटेरियल देखने को मिलेगा डोर पर, और ये पूरा डुअल टोन, इवन डुअल क्या तीन टोन के तीन टाइप के कलर इस वाले डोर में आपको दिए गए हैं। ये है गाड़ी का डोर हैंडल और यहाँ से आप जो लॉक है, लॉक अनलॉक है वो डोर को कर सकते हैं। यहाँ पर आपको स्पीकर की जो प्लेसमेंट है वो देखने को मिल जाएगी। और अब हम चलते हैं गाड़ी के अंदर। तो अंदर की तरफ भी बैठने के बाद जो स्पेस है वो मैं आपको दिखाऊं तो सीट अभी मैंने अपने हिसाब से एडजस्ट करके रखी थी और एडजस्ट करने के बाद भी काफ़ी अच्छा स्पेस है। एक बार मैं आपको अपना हेडरूम भी दिखा देता हूँ। तो हेडरूम आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा है, मतलब काफ़ी ऊंची गाड़ी है यार, ऊंची तो मुझे काफ़ी लग रही है। जो हेडरूम है वो आप देख सकते हैं काफ़ी सारा है। और यहाँ पर जो आपको रियर में जो एसी के कंट्रोल है ये काफ़ी अच्छा, मतलब चार्टेड बस में नहीं आता कुछ वैसा सा आपको दिया गया है। यहाँ पर आपको केबिन लैंप देखने को मिल जाता है और यहाँ से आप जो ब्लोवर की स्पीड है वो कम या ज़्यादा कर सकते हैं। बाकी यहाँ से आप डायरेक्ट और डिफ्यूज़ जो ब्लोवर की जो एयर है वो आप डिफ्यूज़न में मतलब कि इधर उधर बराबर फेंकना चाहते हैं या डायरेक्ट आपको मुंह पे चाहिए, वहाँ वो चीज़ आप इसमें कंट्रोल कर सकते हैं। सो काफ़ी अच्छा एसी इस गाड़ी का, एसी की जो प्लेसमेंट है वो इवन मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। और ओवरऑल जो बीच वाली रो है यहाँ पर मेरे हिसाब से 3 लोग काफ़ी आराम से बैठ सकते हैं। अब फटाफट से मैं थोड़ा सा पीछे वाला जो है, पीछे वाली रो है वो भी आपको दिखा देता हूँ। तो जब आपको थर्ड रो में जाना हो तब आपको जो ये वाली जो बीच वाली जो सीट है कुछ इसे यहाँ से उठाना रहता है और ये अपने आप फोल्ड हो जाती है। इसके फोल्ड होने के बाद आप अंदर की तरफ जा सकते हैं। तो मैं अंदर अगर आपको जा करके दिखाऊं तो मैं अभी आ चुका हूँ अपनी पीछे वाली सीट पर और यहाँ पर जो स्पेस है मतलब एडल्ट लोगों के लिए तो कम है, लेकिन जो बच्चे हैं 3 बच्चे आराम से यहाँ पर बैठ जाएंगे। छोटा सा स्पेस है, आपको यहाँ पर सामान वगैरह रखने के लिए दिया गया है। और जो ब्लोवर है ये पीछे तक भी आपको मतलब यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर भी आपको जो केबिन लैंप है वो आपको देखने को मिल जाते हैं। डोर हैंडल्स यहाँ पर दिए गए हैं और जो हेडरेस्ट है वो आपको सारे एडजस्टेबल इसमें देखने को मिल जाते हैं। थर्ड रो में बैठने के बाद भी अगर आप देखें कि आपका जो बूट स्पेस है वो कितना बच रहा है यहाँ पर, तो मतलब है थोड़ा बहुत सामान जो है वो आप रख सकते हैं, एक दो सूटकेस। लेकिन अगर आप इनको यूज़ ना करें तो काफ़ी ज़्यादा, मेरे हिसाब से 500 लीटर से भी ज़्यादा इसमें बूट स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा। ये कर ली हमने ओवरऑल marazzo के इंटीरियर की बात और अब हम देखने वाले हैं गाड़ी का इंजन। सो गाड़ी का इंजन बे खोलने के लिए आपको यहाँ पर नॉर्मल गाड़ियों की तरह स्विच दिया गया है और जैसे ही आप इसे ओपन करेंगे तो गाड़ी ने हैजार्ड लाइट जो है वो ऑटोमेटिकली ऑन कर दी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं गाड़ी की जो हैजार्ड लाइट है वो ऑन हो जाती है हुड खोलने के बाद में। तो बोनट खोलने के बाद आपको जो mahindra marazzo का इंजन है कुछ इस तरीके का देखने को मिल जाएगा, जो कि 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज इंजन है। नेचुरली एस्पिरेटेड इंजन इस वाली गाड़ी में आपको देखने को नहीं मिलता है। और जो इंजन बे है वो आप देख सकते हैं जो अंदर तक वहाँ तक गई हुई है, जो नॉर्मल कंट्रोल से आपको बाहर की तरफ के वो काफ़ी मतलब रीच में है इस गाड़ी में। तो यहाँ पर आपको ABS के मॉड्यूल वगैरह और ये आपका इंजन और यहाँ पर आपको ऊपर की तरफ इंसुलेशन वगैरह आपको बोनट में देखने को मिल जाती है। तो कुछ इस तरीके का है एकदम छोटा सा प्यारा सा mahindra marazzo का इंजन बे। और अब मैं इसे बंद कर देता हूँ। तो जैसे ही मैंने इस गाड़ी को बंद किया, जो गाड़ी ने हैजार्ड लाइट्स हैं वो ऑटोमेटिकली ऑफ कर दी। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, एक छोटा सा फीचर मैंने आपको mahindra marazzo को बता दिया। तो भाई ओवरऑल ये थी mahindra marazzo 2021, जिसका की प्राइस आपको 16.5 लाख के आसपास देखने को मिल जाता है। तो इतना ही था भाई वीडियो में। वीडियो आप लोग को पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। बाकी कमेंट्स में बताइएगा कि आपको गाड़ी कैसी लगी, आपका क्या विचार है, ये गाड़ी ज़्यादा सेल क्यों नहीं कर पा रही है। साथ ही साथ आप चाहें तो मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पर जो पॉपअप है वो आपको शो हो रहा होगा मेरा आईडी का, और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी देखने को मिल जाएगा। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, thanks for watching.